हेलो बच्चों, let's read this question. The question says which of the following is a xerophytic plant in which the stem is modified into a flat green and succulent structure. इस क्वेश्चन में बोला गया है कि अगर यहाँ पे क्या है, एक xerophytic plant है जिसका स्टेम जो है मॉडिफाई हो गया है flat green and succulent structure में, तो क्या कहलाएगा? पहला है कैसुआरिना, दूसरा है पोंशिया, थर्ड है हाइड्रिला एंड लास्ट है अकेशिया। तो आइए देखते हैं इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। सबसे पहले जो है इस क्वेश्चन में हम बात करते हैं की कॉन्सेप्ट की। की कॉन्सेप्ट की यहाँ पे अगर हम बात करें तो की कॉन्सेप्ट में जो है हम सबसे पहले जानेंगे कि xerophytic plant क्या होता है। xerophytic plant की बात करें तो ये ऐसे प्लांट होते हैं जो ग्रो होते हैं on hot and dry regions में या कह सकते हैं एनवायरनमेंट में, जैसे कि डेजर्ट हो सकता है। इसे जो है क्या कहा जाता है, जेरोफाइट्स कहा जाता है। अब इसके अगर एग्जाम्पल की बात करें तो xerophytic plant में जो है हम ले सकते हैं अपुंशिया को। तो अपुंशिया की बात करें तो ये एक xerophytic plant होता है जो इसका बॉडी होता है वो मॉडिफाई हो जाता है इटसेल्फ इन फ्लैट, फ्लैट साथ ही साथ ग्रीन जो है succulent structure में, ग्रीन succulent structure में, सो ताकि ये अवॉइड कर सके क्या, वाटर लॉस को। उसके बाद ये क्या करते हैं, by modifying the stem into a, ये मॉडिफाई करते हैं अपने स्टेम को into a flat leaf like structure में, लीफ जो है लाइक स्ट्रक्चर में, एंड रिड्यूस कर करते हैं, क्या करते हैं, reducing leaves into the, into the spines. क्या करते हैं, ये रिड्यूस करते हैं लीव्स को इनटू स्पाइंस मोर, ताकि क्या हो पाए यहाँ पे ज्यादा जो है फोटोसिंथेसिस हो पाए, फोटोसिंथेसिस हो पाए। उसके बाद लेस जो है ट्रांसपिरेशन हो, यानी कि वाटर लॉस हो, इस तरह के मॉडिफिकेशन की वजह से। अब यहाँ पे बात करें ऑप्शंस में, पहला है कैसुआरिना। तो कैसुआरिना की बात करें तो ये भी एक xerophytic plant होता है और इसके कैरेक्टरिस्टिक की बात करें तो इसका जो लीफ होता है वो मॉडिफाई होता है टू स्केली, टू स्केली लीव्स में।
स्केली लीव्स में in a bunch of five to twenty on a slender on a slender stem. तो यहाँ पे ये ऑप्शन क्या होगा? गलत, क्योंकि हमें पूछा गया है कि जो स्टेम है मॉडिफाई हो जाता है इनटू फ्लैट ग्रीन और succulent structure, और हमने देखा ये जो है किसमें होते हैं? स्केली लीव्स में मॉडिफाई होते हैं, तो ये गलत होगा। दूसरा है ओपुंशिया, तो यहाँ पे ये जो है इस क्वेश्चन का आंसर होगा। सी दे रखा है हाइड्रिला, तो हाइड्रिला की बात करें तो सी हाइड्रिला जो है एक्वेटिक प्लांट होते हैं। क्या होते हैं? एक्वेटिक प्लांट होते हैं, जहां पे मॉडिफिकेशन जो है are done for surviving, surviving के लिए जो है यहाँ पे मॉडिफिकेशन होता है ताकि एक एक्वेटिक कंडीशन में रह सके। अब इनका जो रूट होता है प्लांट का वो सबमर्ज्ड होता है, कहाँ सबमर्ज्ड होता है? वाटर, और कह सकते हैं into the, into the soil under water, और साथ ही साथ इनमें, इसमें होता है लॉन्ग स्टेम। अब इसके लीव्स की बात करें सो यहाँ पे क्या होता है, इसका लीव्स जो है रहता है come above the surface for respiration, यानी कि वाटर में जो है होता है और अबव the surface ताकि ये रेस्पिरेशन कर सके। तो यहाँ ये ऑप्शन जो है गलत हो जाता है। लास्ट है अकेशिया। अकेशिया भी जो है एक xerophytic plant होता है, और यहाँ पे जो है इसके अगर मॉडिफिकेशन की बात करें तो ये जो लीव्स होते हैं वो रिड्यूस होते हैं लीफलेट्स में। डी ऑप्शन की बात करें तो इसके लीफ जो है वो क्या होते हैं, रिड्यूस होते हैं लीफलेट्स में, एंड स्पाइंस जो है डेवलप होते हैं इसमें। स्पाइंस जो होते हैं क्या होते हैं, डेवलप होते हैं ताकि ये रिड्यूस कर सके वाटर लॉस और मॉडिफिकेशन जो है यहाँ पे देखा जाता है इस तरह का। तो यहाँ पे ये ऑप्शन भी क्या हो जाता है, गलत। So the right answer of this question is option B. Hope you understood it well. Best of luck.